तो उनका जो चुनावी जो दौरा है वो लगातार आठों विधानसभा में चल रहा है और अलग-अलग जो उनके मंडल है उन, उनसे उनके कार्यकर्ताओं से बैठक ले रही है और उनसे चर्चा कर रही है।
ठीक, बिल्कुल बिल्कुल। और अब्दुल के पास हम आगे भी जाते रहेंगे। महासमुंद आपको लिए चलते लिए चलते हैं। महासमुंद से भी नाम का ऐलान हो गया है और सहयोगी सोमनाथ इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आ, सोमनाथ, क्या कुछ अपडेट? नाम को लेकर संशय था और ये थोड़ा लगा भी कि आखिर ताम्रध्वज साहू को वहां से मौका दिया गया है। जी
जी बिल्कुल, बता दूं कि नाम को लेकर एक संशय जरूर थी, लेकिन Congress ने बिल्कुल सूझबूझ के साथ में जो है निर्णय लिया है और महासमुंद Lok Sabha को बिल्कुल साहू बाहुल्य के रूप में देखा जाता है। ऐसे में ताम्रध्वज साहू को यहां से प्रत्याशी बनाया जाना कहीं ना कहीं Congress के फेवर में भी आ सकती है, क्योंकि रूप कुमारी चौधरी जो है, बात करें 2018 विधानसभा चुनाव की तो उन्हें, उन्हें एक करारा हार का सामना विधानसभा चुनाव में करना पड़ा था। लेकिन Lok Sabha चुनाव के नजरिए से देखा जाए तो कहीं ना कहीं जो ताम्रध्वज साहू हैं वे कद्दावर नेता हैं और उनकी वर्चस्व भी जो है देखी गई, क्योंकि पूर्व में वे गृह मंत्री थे और महासमुंद।
चलिए थोड़ा और बारीक से डिकोड करते हैं। अभिषेक शुक्ल हमारे साथ जुड़ गए, उनके पास लिए चलेंगे। आ, लंबा मंथन चिंतन और तमाम चीजों के बाद निकलकर छह नाम सामने आए। दुर्ग को लेकर थोड़ा सा चौंकने की स्थिति पर, हालांकि हमने बता दिया था अपने दर्शकों को बाद में कि यहां से लगभग राजेंद्र साहू ही फाइनल होंगे। सबसे पहले आपका रिएक्शन इस इन छह नामों को लेकर। जी
देखिए, छह वो नाम है, जैसा कि पहले भी हम बता रहे थे कि Congress आला कमान ने तय किया कि सभी बड़े चेहरों को उतारा जाएगा। Congress के अगर हम Chhattisgarh की बात करें, जिन नामों का ऐलान है उसमें से ज्यादातर नाम, अगर हम ताम्रध्वज साहू को शायद छोड़ दें तो ज्यादातर अनिच्छुक थे चुनाव लड़ने के लिए, Lok Sabha चुनाव लड़ने को लेकर। लेकिन आला कमान का फैसला था कि सभी बड़े चेहरों को उतरना होगा और आज भूपेश बघेल जैसा वापस लौटे दिल्ली से, उन्होंने कहा भी कि आला कमान का जैसा फैसला है वैसा मैं करूंगा। बहुत पहले हालांकि उन्होंने इनकार किया था चुनाव लड़ने को लेकर, लेकिन अब क्योंकि नाम उनका आ गया है तो वो लड़ेंगे वहां पर। और सीट जो है वो बड़ा सोच समझ कर हालांकि Congress ने यहां पर दी है। देखिए, ताम्रध्वज साहू जो दुर्ग से सांसद रह चुके हैं, दुर्ग से चाह रहे थे, लेकिन उनको महासमुंद से दिया गया। महासमुंद से इसलिए दिया गया क्योंकि साहू बाहुल्य इलाका है और बीजेपी वहां पर लंबे समय से जीतती रही है, साहू कैंडिडेट खड़ा करती रही है बीजेपी वहां पर। हालांकि इस बार जरूर बीजेपी ने गैर साहू को वहां पर खड़ा किया है, रूपकुमारी चौधरी हैं, लेकिन साहू वोटर्स को लुभाने के लिए Congress ने तय किया कि ताम्रध्वज साहू को इस जगह से उतारा जाए।
हम्म
साहू समाज में उनकी अच्छी पैठ मानी जाती है।
ठीक,
भूपेश बघेल राजनांदगांव से चुनाव उन्होंने लड़ा, दुर्ग की जगह, दुर्ग उनका एरिया, लेकिन राजनांदगांव हो गए। उसके पीछे एक रीजन ये है कि दुर्ग एक तो राजनांदगांव के पास है, दूसरा राजनांदगांव में इस वक्त जो आठ विधानसभा, उसमें से पांच विधानसभा राजनांदगांव लोकसभा की आठ विधानसभा में से पांच विधानसभा में Congress का कब्जा है। सिर्फ तीन विधानसभा है जिस पर बीजेपी जीत पाई है, एक में डॉक्टर रमन सिंह, एक में डिप्टी सीएम विजय शर्मा कवर्धा से और पंडरिया से एक भावना बोरा।
ठीक,
तो ये समीकरण अपने मुफीद लगा यहाँ पर भूपेश बघेल को, इसलिए वो राजनांदगांव सीट पर उन्होंने चुनाव लड़ना तय किया।
ठीक
उसके अलावा ज्योत्सना महंत विनिंग कैंडिडेट थी और वहां चरणदास महंत का अच्छा प्रभाव है, इसलिए उनका रिपीट होना स्वाभाविक था।
जी,
कोरबा सीट इसीलिए उनको वहां पर दी गई। उसके अलावा दुर्ग की राजेंद्र साहू का जो हम जिक्र कर रहे थे, Congress के लंबे समय से जुड़े रहे हैं और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के काफी करीबी माने जाते हैं।
बिल्कुल ठीक
साहू समाज में उनका अच्छा, उनकी अच्छी पकड़ है, इसलिए उनको दुर्ग से वहां पर कैंडिडेट बनाया गया है साहू समाज को लुभाने के लिए।
जी,
और निश्चित रूप से उनकी पैरवी भूपेश बघेल ने यहाँ पर की होगी, क्योंकि वो काफी उनके करीबी माने जाते हैं।
ठीक जी।
तो दुर्ग से यहाँ पर राजेंद्र साहू का नाम है।
मेरा ख्याल है राजेंद्र साहू लंबे अरसे से जी, राजेंद्र साहू लंबे अरसे से एक्टिव भी थे।
छह नाम जो यहाँ पर Congress ने दिए। जान जी जी
आ, थोड़ा और करीब से भी अब आपने जो डिकोड किया आ, वो बढ़िया कि क्या समीकरण दरअसल Congress के दिमाग में रहे होंगे।
जी।
हम भी लगभग यही नाम बता रहे थे। शिवम लगातार दिल्ली से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, शिवम के पास भी हम आपको लिए चलेंगे। शिवम, खोदा पहाड़ निकले उनतालीस नाम और Chhattisgarh में सिर्फ छह। शिवम,
देखिए, निश्चित तौर पर पहले ही Congress के महासचिव के सी वेणुगोपाल ने यह साफ किया। उन्होंने कहा कि सीईसी की पहली लिस्ट में सिर्फ 60 नामों को लेकर चर्चा हुई थी, ऐसे में लगभग 40 उम्मीदवार चुन लिए गए हैं। हालांकि बड़ा संदेश इससे ये निकल कर आता है कि Congress पार्टी के बड़े जो नेता हैं वो इन चुनावों में लड़ने जा रहे हैं। आज की पहली लिस्ट की बात करें तो Congress के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi, संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल, केसी वेणुगोपाल अभी राज्यसभा के सांसद हैं, उन्हें उतारा गया है। Chhattisgarh की बात करें तो वहां से भूपेश बघेल, ताम्रध्वज साहू जैसे बड़े नेताओं को उतारा गया है। केरल की बात करें तो rahul gandhi वहां से आते हैं, केसी वेणुगोपाल वहां से आते हैं। कर्नाटक से डीके शिवकुमार के साथ साथ तमाम और जो बड़े नेता हैं उन्हें उतारा गया है। तिरुवनंतपुरम से शशि थरूर को उतारा गया है। तो Congress पार्टी ने कल की बैठक में भी सूत्रों के हवाले से News18 ने बताया था कि नेतृत्व ने साफ कर दिया है कि सभी बड़े जो पार्टी के नेता हैं वो चुनावों में लड़ने के लिए तैयार हैं।
ठीक,
दूसरी एक बात निश्चित तौर पर है, Congress ने लिस्ट भी बीजेपी से देर से जारी की और बहुत छोटी जारी की। क्योंकि बीजेपी ने एक सौ पचानवे उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है, Congress पार्टी ने आज सिर्फ उनतालीस की की है।
बिल्कुल
लेकिन केसी वेणुगोपाल ने यह साफ किया कि 11 मार्च को दोबारा सीईसी की बैठक है और जिसमें 8 से 10 राज्यों की लगभग 100 सीटों पर चर्चा होगी और ये उन्होंने कहा प्रक्रिया लगातार चलती रहेगी। टारगेट Congress पार्टी का है कि 20 से 25 मार्च तक वो सभी सीटों को लॉक कर दें। हालांकि कई राज्यों में उन राज्यों में सीटों का अनाउंसमेंट नहीं हुआ है जहां पर गठबंधन पार्टी कर रही है या पर जहां पर सीट शेयरिंग की बात नहीं हो पाई है।
ठीक,
लेकिन आज के लिए फिलहाल बड़ी खबर यह है कि पहली लिस्ट जारी हो गई है, बड़े नेताओं को मौका दिया गया है, बड़े नेताओं को फ्रंट से लीड करने की जिम्मेदारी भी दी गई है ताकि जो जो तमाम कार्यकर्ता हैं उनका मोराल बूस्ट रहे।
जी ठीक
Congress पार्टी लगातार ये कहती रही है कि करो या मरो का 2024 मुकाबला है, ऐसे में कोई भी बड़े नेता अपनी जिम्मेदारी से भाग नहीं सकता।
ठीक,
यही एक वजह है कि तमाम ऐसे नेताओं को चुनाव में उतारा गया है जिनसे उम्मीद नहीं की जा रही थी और आने वाली 11 तारीख की सीसी में भी कई ऐसे नाम होंगे जो अपने अपने राज्यों में बड़े स्तर पर पार्टी का प्रतिनिधित्व करते रहे हैं। बहरहाल एक बात जरूर है।
बिल्कुल ठीक ठीक। शिवम आएंगे आपके पास, अभिषेक लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, उनके पास भी हम जाना चाहेंगे। आ, सिर्फ छह नाम अभिषेक, सिर्फ छह नाम, दो बातें इससे निकलकर आती हैं। बीजेपी को Congress की कलह को उभारने का मौका मिल जाता है, एक मनोवैज्ञानिक दबाव वैसे ही बना हुआ है, दो विधानसभा चुनाव के परिणाम वजह नंबर तीन, उसके बावजूद पेंच अटके हुए हैं Congress में। जी
बिल्कुल, देखिए छह जो नाम Congress ने जारी किए हैं उसमें से तीन ऐसे हैं जो कि विधानसभा चुनाव हार चुके हैं।
हाँ,
ताम्रध्वज साहू विधानसभा चुनाव हार चुके हैं, विकास उपाध्याय चुनाव हार चुके हैं जिनको रायपुर से टिकट दिया गया है। उसके अलावा शिव डहरिया चुनाव हार चुके हैं जिनको जांजगीर से टिकट दिए गए हैं। तो तीन तो हारे हुए हैं जो कि विधानसभा चुनाव भी नहीं जीत पाए। उसके अलावा जैसा आपने कहा निश्चित रूप से क्योंकि अभी विधानसभा चुनाव खत्म हुए हैं और कुछ महीने पहले तक ये तमाम लोग विधायक, संसदीय सचिव और मंत्री हुआ करते थे, उनको लेकर काफी कुछ बीजेपी के पास कहने को और विधानसभा से लेकर सड़क तक कई सारे मामले बीजेपी लगातार उठा भी रही है, खोल भी रही है। तो ये एक बड़ी चुनौती होगी कि तुरंत अभी विधानसभा चुनाव खत्म हुए और इन सभी पर लंबे चौड़े आरोप लगे हुए थे, तो इन पिछले पूरे कार्यकाल को बार बार बीजेपी उभार सकती है। जहां तक और टारगेट पर मुझे लगता है कि भूपेश बघेल भी होंगे, मुख्यमंत्री थे और उनकी लीडरशिप में चुनाव लड़ा गया था, तो निश्चित रूप से भूपेश बघेल भी निशाने पर होंगे बीजेपी के। और विधानसभा का जो मुद्दे थे, विधानसभा के जो नारे थे, वो एक बार हम यहाँ पर फिर से देख सकते हैं। और इन मुद्दों के साथ साथ ललित, सबसे बड़ी जो चुनौती Congress के साथ है पीएम मोदी के चेहरे को लेकर कि सभी 11 सीटों पर बीजेपी पीएम मोदी के चेहरे को आगे रखकर जा रही है, तो पीएम मोदी का एक तो चेहरा होगा, दूसरा पिछले पांच साल के कामकाज को लेकर जो सवाल विधानसभा में उठे थे वही सवाल फिर से Lok Sabha में भी उठेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं।
ठीक
तो बहुत सारी चुनौतियां हैं जिनसे Congress को गुजरना होगा। हालांकि जो Congress के कैंडिडेट हैं इसीलिए बहुत सारे लोग चुनाव लड़ना नहीं चाह रहे थे, लेकिन क्योंकि आला कमान का फैसला है इसलिए उस फैसले को उन्होंने माना है और चुनावी मैदान में उतरे हैं। और चुनाव दिलचस्प जरूर हो गए इन बड़े चेहरों के उतरने से।
जी।
आ, आ, मुझे लगता है कि मुद्दों की कोई कमी नहीं रहेगी और मुद्दे दोनों ही तरफ से एक के बाद एक कई सारे देखने को यहाँ पर मिलेंगे।
ठीक,
तो जो बीजेपी मान रही थी कि बड़े आसानी के साथ 11 सीटों पर हम चुनाव निकाल ले जाएंगे, वो Congress ने यहाँ पर इन चेहरों को उतारकर थोड़ी थोड़ी खलबली तो मचाई है।
हाँ, वॉकओवर जैसी स्थिति नहीं रहेगी। मुद्दे आपने मुझे बहुत बढ़िया याद दिलाया, इसको लेकर अगला सवाल मेरा रहेगा। शिवम लगातार हमारे साथ बने हुए, अब्दुल असलम हमारे साथ लगातार बने हुए। अब्दुल, बहुत शॉर्ट में कोई रिएक्शन मिल पाया इस नाम के ऐलान के बाद? हालांकि लगभग तय था, फिर भी अगर कोई रिएक्शन मिल पाया हो तो बहुत शॉर्ट में अब्दुल।
जी, जिस तरीके से नामों की का जो घोषणा होने से पहले ही इस बात की चर्चा Congress में थी कि ज्योत्सना महंत को Congress रिपीट करेगी और जो News18 ने भी इसको दिखाया था और ये नामों की जानकारी दी थी, वही उस पर मुहर लगी है। और जो पार्टी के जो नेता हैं वो इस पूरे चुनाव को बेहतर तरीके से लड़ने की बात कह रहे हैं।
ठीक ठीक, तो ये तमाम चीजें, ये तमाम लिस्ट हम आपको बता रहे हैं। आज छह नामों का ऐलान हुआ है, पांच पर पेच फंसा हुआ है, उनका भी जल्द होगा। ग्यारह तारीख को अगली बैठक होनी है। ये जो हमारे तमाम सहयोगी हैं वो लगातार हमारे साथ बने रहे। और एक और महत्वपूर्ण बात, एक नारा है, लड़की हूं लड़ सकती हूं, उस कसौटी पर भी इस लिस्ट को, ये जो उनतालीस नाम आए हैं उस पर आ, कसकर परखने की जरूरत है। एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं।